हम लोग ने स्टार्ट अच्छा नहीं लिया था लेकिन उसके बाद जब लड़कियों ने कमबेक किया वह बहुत आउटसेंडिंग था तो लड़कियों को एक होप थी कि उन लोगों ने खेलना है फाइनल तो इसी होप की वज़र से ही साही लड़कियां फाइट करती जा रही थी तो उससे हमें बेनिफिट हो रहा था कोशि लड़कियों की यही कोशिश होगी कि अच्छे नोट पर फिनिश कर सके राइवल्री तो वाकिव में होती है और जिस्तान अंदर खेल रहे होते हैं लड़कियों का इग्रेशन होता है सब बहुत डिफरेंट होता है और सब लड़कियां जान भी तरीके से मार रही होती है क सब्सक्राइब तो यंग्स्टर्स हमारा बहुत अच्छा सपोर्ट दे रहे थे तो आइधिंग यह यंग्स्टर्स की वजह से हमारी टीम यहां तक पुछिए कि जिसताना सारी यंग्स्टर्स ने खेला है वाउट संदू था बहुत अच्छी रही है गुलाम फात्मा जो इसके लावा सिद्रामीन हमारे टॉप रंगेटर है और बहुत सारी पर्फॉर्मसेज रही है जैसे नश्या संदू है वह भी सेकंड टॉप हाइस विकेटेकर हैं तो इंडिविजियली देखा जाए तो बड़ी जबुदस पर्फॉर्मसेज रही है लहूर की तरफ से और दस मैचेज जो के दस के दस हम लोग ने जीते हैं तो आज टीम बहुत जबदस पर्फॉर्म भी किया है और बड़ा अच्छा टॉर्नमेंट रहा है हमारे लिए बहुत कुछ सीखने को मिल रहा है बहुत कुछ लड़ीकियों का बड़ा नजर आ रहा है बहुत भी बहुत सारी प्रफॉर्मेंट को खेला जिसरा अभी तक हमारी टीम आनबीटेबल रही है इंशाला तला फाइनल भी हमारा बहुत जबदस होगा हमारी पूरी कोशिश है कि हम हर मैच जीतने के लिए और जिसरा की परफॉर्मेंस हमारी पूरी टीम दे रही है जो साल लड़ीया हर रोल म यही परफॉर्मेंस हैं जो आपको फाइनल तक लेकर आई है और इंशाला तला फाइनल भी जितवाएंगे डेफिनेटली कराची की टीम भी हमेशा से बहुत अच्छी रही है सीनियर प्लेर्स भी हैं और जूनियर प्लेर्स भी हैं लेकिन उन्च नहीं चाहती रही है उनक लोगों को क्रिकेट देखने को मिलें इंशाला तला होपस हो कि कल अच्छा माच होगा